न्यू अपसराज जोईलर्स आपका विश्वास हमारी पहचान पता याद रखे न्यू अपसराज जोईलर्स परगोटा चोरह सागर मद्धिप्रदेश करीब पांच दिनों से एक खेट में भू के प्यासे डले हुए विरद्ध की जानकारी सागर जिले के खुरई में प्रिशासन को मिली थी जिसके बाद उसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है सागर टीवी न्यूज ने SDM मनुच चोरसिया को जानकारी ती थी कि खुरई के सेमरा गनपत गाउं में इस्तित एक खेट में पांच दिन से ब्रद भू के प्यासे हालत में डला हुगा है जिसके बाद SDM के निर्देश पर तेहसिलदार संजय जैन नायब तेहसिलदार दिनेश चन देल पटवारी प्रियंका उपादग्याय को मौके पर बेजा राजस में बिभाग का दल गाउं पहुँचा तो बताया के खुरई के कन्ना खेडी गाउं का 70 साल का रामनाद पाटेल करीब 20 सालों से मांसिक रूप से बिखशिप्त है उसने अपनी पतनी को भी भगा दिया है और सेमरा गनपत गाउं की राके सेन के खेड पर डला हुआ था दलने ब्रदु को पानी पिला कर खाना खिलाया जिसके बाद एम्बूलेंस की मदद से उसे सिविल अस्पताल में भरती कराया गया है यह रामनात पटल निवासी ग्राम कन्ना खेडी जिसकी उम्र लगवक 70 वर से यह मांसिक रूप से विक्षिप्त है लगवक 20 वर से विक्षिप्त है अपनी पतनी को भी उसने भगा दिया है और वो एक जगए इस्तिर नहीं रहता है भटकता रहता है दर उदर इसके प्रिवार है वहां सेमरा खेडी में और लगवक चार एकड़ जमीन है सामिल रूप से तो यह जानकारी प्राप्त हुई कि यह सेमरा गनपत में सुवाराम ठाकवर के जो काम करता था लेकिन यह राके सेंद नाम के विक्ति सेमरा गनपत के उनके खेट में डला थे यह जैस पेड़ के नीचे लला हुआ है तो उसको पानी पिलवाया खाना खिलाने की कोशिच की उसने कुछ थोड़ा सा खाना खाया और तबकार हमलों ने एंबुलेंस बलाके उसको यहां के सिवर होस्पिल खोरई में बेज दिया है ताकि उसका जो भी प्रात में कुप चार है वो डाइमंड जोल्री, गोल्ड जोल्री, सिल्वर जोल्री और सभी प्रकार की जोल्री हमारे यां उपलब्ध है एक बार सेवा कम्मों का अवश्च दें तो पता याद रखिए न्यू अपसराज जोलर्स परकोटा चोरह सागर मध्यप्रदेश हमारा नंबर है 9425172041 8720040283 हाओ कि झाल हमारे टार से बाल जोल्री और से डें जोल्री प्रकार की लाए।